Hello guys, welcome back to our channel KN Academy. So आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी के बारे में। ओके, सो सबसे पहले तो हम डिस्कस करेंगे Microsoft अभी हायर कर रही है internship as a intern hire कर रही है, तो उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं आपका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाला है। तो Microsoft हायर कर रही है as a intern in research fellow. Okay, so research fellow intern के पोजीशन पे आपको अप्लाई करना है एंड आपकी जॉब लोकेशन होने वाली है Bangalore and Karnataka. Now talking about the other criteria that you can see travel none, profession, research, apply and data science, and आपका employment type जो होने वाला है वो है internship. Okay, because uh, this is internship opportunity and work site आपकी होने वाले है up to 50% work from home. Okay, so 50% आपके chances है work from home के। अब हम बात करने वाले हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपके पास क्या होना चाहिए for this internship. Candidate should have completed their bachelor's, B, BTech और BS और master degree, ME, MTech, MSc, MTech in computer science और related areas by summer 2023. So guys 2023 batch के स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास बैचलर्स डिग्री है लाइक बी, बीटेक और बीएस और मास्टर डिग्री है ME, MTech and MS and related field like IT और कंप्यूटर साइंस, तो आप डेफिनेटली इसमें अप्लाई कर सकते हैं एंड आपके पास रिलेटेड एक्सपीरियंस है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Okay, this is for 2023 batch. यहाँ पे आप बेनिफिट्स एंड पर्क्स भी देख सकते हैं like industry leading health care, giving programs, opportunity to network and connect, discounts on product and services. तो आपके कुछ बेनिफिट्स एंड पर्क्स हैं जो आपको मिलने वाले हैं। इसमें आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। आप अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का फॉर्म दिखेगा Microsoft research RF programme का। तो आप इस फॉर्म को वन बाय वन फिल कर सकते हैं, आपका एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। सेकंड अपॉर्चुनिटी की बात करते हैं जो कि है Dtcc के द्वारा। तो Dtcc हायर कर रही है software engineer intern 2023 internship program. Okay, this is also for 2024 batch, but 2023 internship program है, बट इसमें 2024 बैच के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जॉब कैटेगरी होने वाला है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड लोकेशन आपकी है यहाँ पे Chennai and job schedule full time. This is full time internship opportunity. अब हम बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया की। क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए? You must be working towards a bachelor's degree in the following curriculum: computer science, information technology and MIS और बिजनेस एंड टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट और एनी इक्विवेलेंट स्पेशलाइजेशन। तो आपके पास कंप्यूटर साइंस की डिग्री है या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आप वर्क कर रहे हैं या फिर business and technology and management में आप डिग्री कर रहे हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके पास ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए and you must have minimum of 60% of marks till last semester to be considered. तो अगर आपके लास्ट सेमेस्टर तक 60% मार्क्स हैं आपकी ग्रेजुएशन में एंड पोस्ट ग्रेजुएशन में तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। And should be graduating in 2024. So this is for 2024 batch and candidate should be willing to Do the internship from Dtcc Chennai office. तो आपकी जो इंटर्नशिप होने वाली है वो चेन्नई ऑफिस से होने वाली है। तो अगर आप चेन्नई ऑफिस के लिए रेडी हो जाते हैं तो भी तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज अप्लाई मत कीजिए अगर आप चेन्नई ऑफिस के लिए कंफर्टेबल नहीं है तो। एंड आपका जो इंटर्नशिप पीरियड होने वाला है वो आपका टेन वीक का प्रोग्राम होने वाला है, जो कि आपका अप्रैल एंड अप्रैल एंड जून के बीच में होगा 2023 में। Okay, so this is the exact process for this internship opportunity. And मैं दोनों लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा, जहां से जाके आप अप्लाई कर सकते हैं for Microsoft and for Dtcc. Okay, so I hope you like the video and आगे की वीडियोस में हम इसी तरीके से कंपनीज रिलेटेड डिस्कशन आपके साथ करते रहेंगे। So do subscribe the channel now. Thank you guys, thanks for watching.